बोला अच्छी है, Cathy की रुमेग है, Cathy मैंने देख लिए है, तो अविसिसली बहुत अच्छी लगी मुझे फ्रेम टू फ्रेम कॉपी नहीं है, जो मुझे देखकर बहुत अच्छा लगा कि यह कैथी मैंने देखी हुई है तो अजे से ने काफी अच्छा डिरेक्ट की है मुवी को तो आक्शिंस बहुत अच्छे है और आक्शिंस इसमें जो हमारी पब्ली के ओडियन्स है ना उनको ये अच्छा लगे है विकॉस बहुत ही एरी सीन्स है जहां पर, you know, you see the blood blood आप देखते हो लेकिन इसमें कुछ एक नौच उपर का एक्शन है you see the bones coming out तो वो थोड़ा एक में को नाया लगा which was also good तो मुवी अच्छी लगी तो इसमें कुछ एक नौच उपर का एक्शन है as a commanding officer तो मैं उनको दाद देना चाहूँगे तो कि दृश्यम में भी वो कॉप बनी है इसमें भी आज उनके command जो है scenes में बहुत अच्छे लगे और और डिरेक्शन के साल लगा अजय साल का ओविएसी मैं वही आपको बताया है जैसे पहले भी कहा मैंने कि उनका direction मुझे बहुत अच्छा लगा क्लाइमेक्स हाँ ओरिजनल में नाइट में वह scene पूरा क्लाइमेक्स शूट हुआ है मुवी में इसमें दिन में शूट हुआ है तो लेकिन action की मैं क्या ही बात करूँ बहुत नजाया विजूस पर जो थोड़ी से थोड़ी कम अपीलिंग लगे विजूस थोड़ी अच्छे हो सकते थे बट अधवाइस मुवी इस गुड़ फॉर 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 अच्छी लगी बोला को मैंने 3D में देखा पर यहां पर रिमे को अलग लेवल पर बनाया गया है प्रॉपर 3D विजूस के लिए आप वो दूसरे अक्षिन पर है अलग ही लेवल पर उने अच्छन किया उन्होंने जिस तरीके से बाइक स्टंट किया तृष्ण वाल अक्षिन था अमेजिंग बहुत मजा आया लेकिन यहां पर उन्हें जिस तरीके से अपना रोल निबाया है खासकर एक हाट से उने अक्षिन किया है वह भी बहुत अच्छा किया है दृश्यम के एंड में एक बड़ा सा ट्विस्ट एं सस्पेंस और इंस इसको मिस्स मत करना आपके होश उड़ जाएगे देखें एडिटिंग विजिल्स विजिल्स के मैं तारीफ कर दो विजिल्स इस माइंड ब्लोइं स्पेशली जो बैक्राउंड में रात की विजिल्स बताए गए वाटरफॉल वगेरा वी एफेक्स भी जबरदस्त है क्लारिटी भी अच्छी है एंड स्टन्स में तो आप वावाही करोगे रवी बसूर सर उनके उन्होंने बैग्राउंड स्कोर दिया है वो तो है कनड़ा के बहुत बड़ी मूजिशिन है वो मूजिक कंपोजर है तो य प्यारी लग रही आए थी को ऐसा हमने कभी देखा ही नहीं होगा उनको किसी अक्ट्रिस के साथ बहुत अच्छा लगा दिखकर अजे सर को मैं बोलोगी कि सर्य यू डिजर्व हंड़र ऑट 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 फॉर दिरेक्शिन बट मूवी के लिए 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 साथ में द्रिश्यम के बाद यहां पर उनको द्रिश्यम अच्छी दोनों टकर में थे यहां पर दोनों साथ में काम कर रहे है तो बहुत मज़ा है देखके दीपक दोबरिया कि मैं खास तारीफ करना चाहती हूँ यू नेल्ड यो कैरिक्टर जिस तरीके साब को लुक दिय है ना बहुत सूटकर है प्रॉपर विलेन ओफ दे मूवी जबर्दस्त थैंक यू बोला बोला तो सबसार पहले मैं बोलू कईती की रिमेक है कईती मैंने देखा था लॉगड़ॉन में हाला कि टेडर में तो मज़े नहीं ले सकते हम लोग कि लोगड़ॉन में देख लिया मैंने जब इसका ट्रेलर देखा में आउस्टानिक और आज पिच्छर देखा मैं बोलो कि अज़ा देगन सर्जो इतने अच्छी रिमिक्स बनाते हैं जैसे सिंगम द्रिशम बोल बच्छन हो गई बोले यह उनकी डारेक्शन की रिमेक है आउस्टैंडिंग यार मतलब सच मैं कोई बढ़ा कोई बी एक्टर जो आक्टर है तो डारेक्शन में वेली रहते हैं कोई भी पर अभी तक शीवा है रन्वे थाटीफोर और इंप पिच्छर दी उनकी और अभी चोप्य पिचर उनकी जो भी मैंना बिरूं की डारेक्शन में देखि आउस्टैंग मनाते औ और उनकी VFX मतलब कुछ को से उनने अपना खुद का जो एड किया न ओ भी बूर इंट्रेस्टिंग लग ऐसे नहीं लगा कि या रहे खाली पिली एड किया ऐसा भी निमुसे निकल रहे पोफ्ट लिं मतलब स्टाइटिंग में जो स्टार्टिंग पाता कि hp le roku उनके अंटराब स्पर्प Glück् trajectory सीन पंडरा स्टम और न संकर्वाद सीन थे करिया है यह जट जू दिसलेル यह कंड़िल 10 सब्सें बहुंगा प्र ज्यूंग Sorry दाइरेक्शन अगर बोला तो लोकेश भाई का भी नाम है पिच्छर के अंदर उन्होंने भी कुछ काम कुछ किया रहे हैं ज़े इतना भारी काम तो होई गाए इतनी अच्छी स्क्रीप उठाई है पर जिससे प्रेजेंटेशन हुआ है बहुत अच्छी प्रेजेंटेशन था टबुआ शाय मिष्णा रहते हैं यह फिक्छर बें यह तो दोनों बैस्टी तो शाय मिश्टा सब काम दिपक सर जो अजय देगन पर भारी गिट गए अजय देगन ने उनको लूंच किया मतला उनको भारी पड़े गा क्या एक्टिंग किया यहार वंदेने इतने प्र तो में बोलोगों कि इंटल के पहलो एक बाइक का सीन है तो यहीं मजा रहे हैं बागी कुछ अगर आप देखो कि ना पुरा पेचा आप 2D में मज़े ले सकते हों बहुत अच्छी थी आक्षन अच्छा था मजा आ गया देखकर आपका तो नहीं कह सकते हैं इसका रिमेक अपडेटेड वर्जन कह सकते हैं जहां पर कहते एक दम रह थी वहां पे अजय देगन ने इस फिल्म में बहुत सारी ऐसे चीज़े डाली है जो लोगों को बहुत पसं अजय देगन का डायरेक्शन अच्छी हमेशा अमेजिंग होता ही है टेकनिकल एस्पेक्ट्स बोलेंगे उनके जो फ्रेम्स होते हो बहुत सही लगता है जैसे साबसे चारेक्टर बनाया है उनके आसपास का बिल्डब दिया है अजर डिरेक्टर उन्होंने बहुत सब्सक् अजर लगता है अजर बहुत सब्सक्राइब कर लिए अच्छा था जहां पर हमने कैथी में देखा था वैसा ही लगबक थोड़ा वक्त लाइमेक्स है लेकिन हमने फिल्में कुछ ऐसा देखा है जो इसके सीक्वल से आपको बांदे रखेगा वह अभी बताऊंगा नहीं मैं कि स्पॉलर हो जाएगा तो पाच में से कितना चाहिए चाहिए आप चाहिए बहुत बढ़िया मूवी लगी सर भोला मुझको और क्या कुछ है भोला मैं आपको सबसे अच्छी बास क्या लिए फिल्म यह है सर इस्टोरि तो यह है फिल्म ड्रक्स के उपर है यह कि जो आदम दारू पीक, कहां बच्चे कैसे पैदा होंगे लग का नभे आदमी को बच्चे कैशी पैदा करने चाहिए तह things can ne बढ़िया एक नमबर उस्टा नमबी इतनी है परसालिटी जमती है और कोई रही नहीं जमती है कम रही है आपने देख लेना शूरू से जैसी पिच्छरी स्टार्ट होती तक action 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 आदमी मतरब उत्य जिद रहता है बीमार भी अपना ऐसा रहता है वो तुझ देख लिखता है क्या होने वाला क्या होने वाला इसा action में अजब सेखनी देखा picture के अंदर मुझे सर दोनों पार्ट है चे लगे है picture बनी मैं दो पेशाप करने भी निगया इंट्रवल में बैट बेगता है यार जरा सी निकल ना जाए बहुत बढ़िया सारा सारा मतलब जितने भी एक्शन सीन से वह लगता दो यह क्लाइमेक्स है यह क्लाइमेक्स है पांच में पांस दूंगा और लाश्ट में आते हैं अभी अभी शेक बच्छन जी हाँ वो बोलते हैं मेरा चेरहा बदला है मेरा करेक्टर नहीं बदला फिर आउंगा पांच में अच्छी लगी फूल अप एक्शन से एक्शन लेवर के लिए बहुत बैतरी नहीं है और वन टाइम वाच पी है इसा फैमिली मुवी नहीं है लेकिन बोल्यू तोड़का के कमी है उसमें लेकिन वन टाइम वाच है पिच्छर एक्शन के वाज़े चले की अंडि पर सब्सक्राइब लेकिन लग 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 रहा है और फिरीडी में देखने के लिए बहुत मज़ा आती है अच्छा है डायक्शन अच्छा है उसका 3D में देखना चीए पिच्छर एक आइटम सॉंग था वह अच्छा लगा अच्छा लग रहा था अच्छा लग प्राइमेक्स को खितने रेटिंग दूगा में है कि इसमें फैमिली मुवी नहीं है तो फैमिली को ज्यादा पसंद नहीं आए गाए प्रदान है भूला मुझे बहुत ज़्जादा परसंदा है थिंक मैंने इसका ट्रीले देखा तो मैं इतना नहीं एक्षप किया थिए नेक्स लेवल होगी और मुझे बहुत परसंदा है इक मोई में बहुत ही मांइड ब्लोईंग एक्षिन सेन से पंटाबलिस और 3D एफेक् में भी उन्होंने अपना जंडागाद दिया शिवाय मुवी हो या रन्वे 34 मुझे अच्छी लगी रन्वे 34 भी मुवी बहुत अच्छी ते और ये मुवी में भी फोटोग्राफी इतनी अच्छी है डारेक्शन इतना बहुत अच्छी है और रवी बस्टूर का म्यूजिक और बैग्राउंड स्कॉर बहुत अच्छा है तो मतलब सभी मतलब ओवरॉल जैसे मुवी में खुबी है मुवी में खुबी है तो वही इसमें दिखाया गया कि एक बाप अपनी बेटी से युनाइट होना चाता है और उसमें कितने अपसे डाउन साते है रोलर कोस्टर राइड है उनकी जिन्दगी तो यही दिखाया गया स्टोरी अच्छी है एक्शन के साथ एमोशन भी है ड्रामा भी है अगा एक्शन, एक्शन, एक्शन होगा तो लोग उन्जोयने कर पाएंगे जैसे आरारार मुवी क्यों चली या पुष्पा क्योंकि उसमें एक्शन के साथ एमोशन भी था तो वह एक यूनिक कॉंबिनेशन है तो वही यह नबस बगली अजे देव करने लोग पाएंगे आप अग्शन भी था एक्शन के साथ इंतेन लुक के साथ एमोशन भी लियाते हैं और तब एक नाशनल वार बीने एक्शन है अट्रस है शी ड़ एक्शन हो इसे अप्शन हो और इतनी वह वह वर्साटाइल है कहीं भी यह नहीं लगा कि कोई बनावथी इतना अ पर वन करेक्टर दाइट आट इन अवी इस वन करेक्टर दाइट इस डिपक दोब्रियाल वह मिश्यों कॉमेडी करते हैं इसमें को नेगेटिव रोल है उनकी लोग मुझे काफी दे तक मुवी में समझनी आए कि कौन एक्टर है तो उनका रोल मुझे बहुत अच्छा लगा तो मुझे मुझे मुवी ओर बहुत पसंद आई और मतलब सभी किरदार बहुत अच्छे हैं बहुती मतलब म्यूजिक बहुत अच्छा है रवी बस्टूर का मुजिक और बैग्ग्राउंड स्कोर तो ओल इन अल इस अ फुल-on entertaining masala movie और बहुती enjoyable, बहुती entertaining, बहुती intriguing, you'll be at the edge of your seat from start till end. 3D effects, background sound and editing influence, how do you feel? 3D in a match? 3D in a match? 3D in a match, in a scene when he punches his teeth, right into your eye or something, and with Trishul, the action scenes are going to give goosebumps, अच्छान देने वाले हैं, मतलब जो हम लोग सहनातन धर्म के हैं मानने वाले हैं, उनको वो सीन्स गूस्पम्स देंगे, तो मैं कहलो कि action के साथ emotion है, drama है, अच्छा music है, और action तो ही mind-blowing, तो मुझे बहुत अच्छी लेगी, मतलब I can, I will give, as far as Ajay Devgan is concerned, I will give full 5.5 to Ajay Devgan. जो और direction जैए, लेख्शन उनकों ने वत खकिकhao है, और action तो बहुत ही बड़ ही, जैसे में कही अच्छी वहाइ, और Arm Female 30%, ओवरार मुवी को में दूँगा 3.5 स्टार्स बात अजे देवकान और तभू को 5 आटा 5 दृष्यम का मैजिक को नहीं रेक्रेट किया है थैंक्यू थैंक्यू